नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
चीन सीमा पर भारत ने तीन साल में दो सौ पंचानवे रोड प्रोजेक्ट्स तैयार किए हैं। इनमें पुल, सुरंगें और एयरफील्ड्स हैं। बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के director general lieutenant general Rajiv Chaudhary ने 24 सितंबर को ये जानकारी दी। बीआरओ प्रमुख लेफ्टिनेंट जनरल चौधरी के मुताबिक भारत ने पिछले कुछ सालों में चीन सीमा पर तैयार 300 प्रोजेक्ट्स पर करीब 8000 करोड़ खर्च किए हैं। अगले चार महीनों में साठ और प्रोजेक्ट तैयार हो जाएँगे। काम तेजी से चल रहा है। तीन चार साल में हम चीन को पछाड़ देंगे। चौधरी चीन सीमा पर कंस्ट्रक्शन का काम देखने आए थे। BRO chief lieutenant general Chaudhary ने कहा कि भारत सरकार हमारे प्रोजेक्ट्स के लिए आर्थिक और नई तकनीक को लेकर काफी मददगार है। बीते दो साल में सरकार ने हमारे बजट में 100 प्रतिशत का इजाफा किया है। डीजीबीआरओ ने कहा कि पहले की सरकारें चीन सीमा यानी वास्तविक नियंत्रण रेखा एलएसी पर सड़क बनाने को लेकर पशोपेश में रहती थी। 2008 में रक्षा मंत्री रहे ए के एंटनी ने संसद में कहा था कि अगर हम सीमा पर सड़कें बनाएँगे तो चीन हमारे खिलाफ हमारी ही सड़कों का इस्तेमाल कर सकता है। आज की सरकार की सोच अलग है। हमारे प्रोजेक्ट्स को प्रमोट किया जा रहा है। पहले 60 साल में दो सुरंगें बनाई गई थी, अब हमने तीन साल में चार टनल बनाई। सुरंगों का ये फायदा होता है कि आप किसी भी मौसम में पहाड़ी इलाकों में जा सकते हैं, रास्ता बंद नहीं होता है।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।